इसी के साथ ही अब मैं आगे t-SNE की तरफ मूव करूंगा। t-SNE क्या होता है, या ये डिज्नी लैंड की तरह नहीं है, ये t-SNE है या t-SNE या t-SNE इसे बोला जाता है। टिजनी नहीं बोलना सीधा, t-SNE, t-SNE या ज़नी जो भी बोलना है, इसमें इन दोनों में से बोल सकते हैं। ये t-Distributed Stochastic Neighbor Embedding है। अल्फाज का चुनाव देखिएगा, t-distributed यानी कि इसमें टी डिस्ट्रीब्यूशन इन्वॉल्व है, which is similar to normal distribution but with two differences. वो कौन-कौन से डिफरेंसेस हैं वो यहाँ पे मैं आपको ड्रॉ करके अभी दिखा देता हूँ ताकि हम फिर बाद में आगे चलें। अगर मैं यहाँ पे नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन को कुछ इस तरीके से ड्रॉ करता हूँ, दिस इज नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन। अब इसके ऊपर मैं टी डिस्ट्रीब्यूशन को ड्रॉ करने की कोशिश करता हूँ, नहीं यहाँ से गलत हो गया, ये जानी है इस तरीके से एंड समथिंग लाइक दिस। इसके दो फर्क होते हैं, मैं सिर्फ आपको, जाहिर बात है ड्राइंग मैंने खुद ही हाथ से की है, सो सॉरी फॉर दैट अगर थोड़ा बहुत इसमें मसला मसाइल निकला है, लेकिन जो फर्क है वो मैं आपको गिनवा सकता हूँ यहीं पे। इसकी टेल्स यहां से ऊंची होती हैं, टी डिस्ट्रीब्यूशन की रेड वाली टी डिस्ट्रीब्यूशन है, और सेंटर इसका छोटा होता है, ठीक है। कम नंबर ऑफ सैंपल्स के लिए यूज की जाती है बेसिकली टी डिस्ट्रीब्यूशन जो होती है। तो इसका मतलब ये है कि यहां पे टी डिस्ट्रीब्यूशन यूज क्यों की गई, उसकी रीजन क्या है। एक मेन रीजन है, हमने इस एल्गोरिथम के अंदर टी डिस्ट्रीब्यूशन यानी कि ये जो रेड कलर की है इसका मीन से डिस्टेंस जो है वो कम होता है as compare to normal distribution, and इसका टेल्स भी यहां से डिस्टेंस ज्यादा होता है, मतलब यहां से ये ऊंची ज्यादा होती है, मतलब ये वाली जो है टी डिस्ट्रीब्यूशन इस वजह से यूज की जाती है। अगर कोई डेटा यहां पे है और यहां पे भी है, दोनों का डिस्टेंस हम इजीली फाइंड आउट कर सकें। डेटा पॉइंट को यहां पे इसका भी, अगर ये नॉर्मल होता तो ये सारे इक्वल ना हो जाते यहाँ से, ठीक है। सो इस वजह से हम टी डिस्ट्रीब्यूशन को फाइंड आउट करते हैं। रीजन क्या है, रीजन बताता हूं आपको। Neighbor Embedding, हमने नेबर्स का डिस्टेंस फाइंड आउट करना होता है इसके अंदर, नेबर को एम्बेड करके क्लोज करना होता है। है ये भी Dimensionality Reduction की किस्म, लेकिन इसके अंदर हम टी डिस्ट्रीब्यूशन की बेस पे, स्टोकेस्टिक ग्रेडियंट की बेस पे या ग्रेडियंट डिसेंट की बेस पे हम फाइंड आउट करते हैं Neighbor Embedding को, नेबर की क्लोजनेस को, which is also related to what, Dimensionality Reduction. अब आप सोचेंगे कि पीसीए में भी हमने यही काम किया तो इसमें हम क्यों ये कर रहे हैं। सबसे पहली चीज, this is a non linear method, non linear method है।
दूसरी चीज, ये स्ट्रक्चर को मेंटेन रखता है t-SNE। मैं अगर इसको साइड पे लिखता जाऊं ताकि आपको, आपको बता सकूं फिर बाद में जब हम इसमें बात करें। First thing is this is non linear method और ये मेंटेन रखता है स्ट्रक्चर को, मेंटेन द स्ट्रक्चर। और तीसरी चीज इजी टू विजुअलाइज है, बहुत आसान है चीजों को देखना इसके अंदर, easy to visualize the differences. अब आप कहेंगे यही चीज तो हमने पीसीए में लिखी थी, तो ये पीसीए से भी दो हाथ आगे है। मैं अभी आपको ये एग्जांपल सामने लेके आया हूँ एक रिसर्च पेपर की, वो मैं दिखाता हूँ, आपको समझ आ जाएगी। अब यहाँ पे गौर करें, ये है जी हमारे पास true distribution, predicted distribution based on something, ठीक है। यहाँ पे पीसी वन है, यहाँ पे पीसी टू है। आप यहाँ पे चीजों को एक ऐसे पॉइंट ऑफ व्यू पे लेके आए हैं कि उनका फर्क नजर आ जाए आपको, बेसिकली क्लासेस का फर्क नजर आ जाए, ठीक है। हम जब पीसी वन और पीसी टू ड्रॉ करते हैं, हम कहते हैं कि ये ज्यादा क्लोज हैं, ये ज्यादा क्लोज हैं, ये ज्यादा क्लोज हैं, ये डिफरेंट हैं, so on and so forth. मतलब ये कि ब्लू और रेड में वेरिएशन ज्यादा है या ऑरेंज और ग्रीन में कम है, so on and so forth, जो पीसी वन की हमारी एग्जाम्पल थी, ठीक है। अब यही चीज पे अगर हम t-SNE यूज करते हैं तो something this happen, something like this happens. अब आप चेक करें कि t-SNE के थ्रू हमारे पास क्लस्टरिंग या डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ डेटा या पॉइंट ऑफ व्यू और भी आसान हमें नजर आ रहा है, ठीक है। And this is more more I would say कि ये ज्यादा बेहतर है, कदरे बेहतर है कंपैरेटिवली टू पीसीए एनालिसिस, और बहुत ज्यादा यूज हो रहा है। क्यों यूज हो रहा है उसकी रीजन मैंने आपको पहले भी बताई कि जब भी हम t-SNE को यूज करते हैं ना, तो उसके अंदर नॉन लीनियर डिस्ट्रीब्यूशन की बेस पे हम डेटा को डिवाइड कर रहे होते हैं, ठीक है। उसकी तरफ मैं आता हूँ कि नॉन लीनियर क्या होता है और फिर हम देखते हैं कि इससे कैसे हमें पता चलता है। हमारा क्लस्टरिंग का मेन मकसद क्या है आपको पता है ना। अनसुपरवाइज लर्निंग का मेन मकसद ये है कि एक पॉइंट पे आके चीजों को एक व्यू पे क्लस्टरिंग कर लेना। जब हम फिर Dimensionality Reduction में आए हैं तो इसके अंदर हम क्या कर रहे हैं, ज्यादा डायमेंशंस को एक पॉइंट ऑफ व्यू में ले आना। अब यहाँ पे अगर देखा जाए हमारे पास अगर ऐसा पॉइंट ऑफ व्यू मिले कि हम सबको सेपरेटली देख सकें वो बेहतर होगा, या ऐसा पॉइंट ऑफ व्यू मिले जिसमें अभी भी रश पड़ा हुआ है।
ऑब्वियसली अगर क्लियर पॉइंट ऑफ व्यू हमें मिलता है तो वो ज्यादा बेहतर है। तो t-SNE हमें clear point of view, clearer point of view देती है as compare to principal component analysis. This is a non linear method. वो क्या होता है उसकी तरफ अभी आते हैं, but before that we have to be careful कि इसके अंदर भी हमारे पास कंपोनेंट्स बनते हैं या डायमेंशंस बनती हैं, ठीक है, समथिंग लाइक दिस, जैसे हमारे पास प्रिंसिपल कंपोनेंट्स बने थे। अब इन डायमेंशंस को फाइंड आउट करने के लिए कौन-कौन सी चीजें इन्वॉल्व होती हैं, we will learn about that. But before that आप पीसीए और t-SNE में यहाँ पे क्लियर डिफरेंस देख सकते हैं, ठीक है। ये प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस है, ये भी प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस है, <clears throat> और यहाँ पे हमारे पास t-SNE 1 एंड t-SNE 2 है, ठीक है। डायमेंशन 1 एंड डायमेंशन 2 को हमने ओरिजिनल मैप डेटा को यहाँ पे प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस में भी लेके आए और t-SNE में भी लेके आए। So now you can see the difference कि यहाँ पे हमारे पास एक ऐसा पॉइंट ऑफ व्यू आ रहा है कि हमें रिफाइंड क्लस्टरिंग मिल रही है, ये रिफाइंड हमें डेटा की डिस्ट्रीब्यूशन मिल रही है, ठीक है। और हमारा मकसद भी यही है कि हमें अपने पॉइंट ऑफ व्यू में अच्छा पता चले। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है, अगर हम अब बात याद कीजिएगा, जब हमने प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस ड्रॉ किए थे तो वहां पे एक पॉइंट था कि अगर ये वाला वेक्टर इस साइड पे इस तरीके से जा रहा है and this is called for example plant height, तो इसका मतलब यह है कि ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि इसका इम्पैक्ट जो है वो ज्यादा वेरिएशन के साथ साथ जा रहा है। ऐसे ही है ना, जो मैंने आपको इंटरप्रेट करके दिया था, ठीक है। अब वही चीज अगर मैं यहां पे बताऊं और ये इस तरीके से जा रहा हो, ये वाला वेक्टर प्लांट हाइट का, इसका मतलब है कि इसकी जो वेरिएशन है फ्रॉम हेयर टू हेयर ये बहुत कम है। अगर आप गौर करें ना, distance from that point to this point, ये अगर आप गौर करें ये बहुत कम है। But on the other side we know कि ये वाली टेक्निक जो है ये ज्यादा कदरे बेहतर है। क्यों? क्योंकि डेटा सेपरेटेड है, डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा है, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि जो पीसी में पीसीए के थ्रू हमने Dimensionality Reduction की थी उसकी एक्यूरेसी कम होगी कंपेयर टू t-SNE, क्योंकि डेटा डिस्ट्रीब्यूशन अच्छी है यहाँ पे, ठीक है। जैसे मैंने आपको डायमंड्स का डेटा सेट दिखाया था, डायमंड्स के डेटा सेट में रश पड़ा हुआ था जब तक हमने वो लाइंस ड्रॉ नहीं कर रही थी। तो अगर वो रश पड़े कि बेस पे लाइन ड्रॉ करनी तो उसका कॉन्फिडेंस कम होगा ना, क्योंकि हमें पता ही नहीं लग रहा है डेटा किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूटेड है। वो खिलौना वाली एग्जांपल याद करें, हमें पॉइंट ऑफ व्यू नहीं मिल रहा, ठीक है। बेटर पॉइंट ऑफ व्यू के लिए t-SNE के एल्गोरिथम जो है वो उसे यूज किया जाता है। क्यों? मैंने आपको पहले बता दिया कि इसके अंदर नॉन लीनियर डायरेक्शन हम यूज करते हैं and here you can see T distribution को यूज किया जा रहा है which gives you more accurate results than the normal distribution. अब अगली बात पे चलते हैं, होता क्या है। बहुत आसान एग्जांपल्स के साथ मैं आपको बताने वाला हूँ और इजीली इंशाल्लाह आपको समझ आ जाएगा। अगर आपने वो वीडियो देखी है स्टैट क्वेस्ट की तो आपको और भी आसानी के साथ समझ आएगा। ये मैंने इस तरीके से एक्स और वाई पे स्कैटर प्लॉट बना लिया, ठीक है। अब इस स्कैटर प्लॉट की बेस पे मैं यहाँ पे पॉइंट्स ड्रॉ करता हूँ।
ठीक है, ये वाले कर लिए, ये वाले कर लिए, एंड then blue one. अब गौर कीजिएगा, अब इन सभी पॉइंट्स को, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ठीक है, ये स्कैटर प्लॉट हमने एक ड्रॉ किया है, सिंपल स्कैटर प्लॉट की बेस पे हमें लग रहा है कि ये तीन क्लासेस हैं, ठीक है, तीन हमें क्लासेस लग रही हैं। तो हम क्या करते हैं, either this is a two dimensional structure, two D X और वाई के अंदर हमने इसको कन्वर्ट करना है वन डी। उसकी रीजन क्या है, हमने इसको नंबर लाइन पे लेके जाना है, एक लाइन के ऊपर लेके जाना है ताकि हम इसको ड्रॉ कर सकें। वो अगर हम इस साइड पे करते हैं तो क्या होगा, गौर कीजिएगा। अगर मैं इसको उठा के इस साइड पे करता हूं तो ये पॉइंट यहाँ पे आएगा, ये वाला यहाँ पे, ये वाला यहाँ पे एंड ये वाला यहाँ पे। ये ब्लू वाले में लेके आता हूँ, ये पॉइंट यहाँ पे आ जाएगा, ये वाला यहाँ पे, ये वाला यहाँ पे, ये वाला यहाँ पे, so on and so forth. Green वाला यहाँ पे आ जाएगा, ऐसे क्लटर्ड हो जाएंगे, ठीक है। और अक्सर औकात फॉर एग्जांपल अगर ये मैं ब्लू यहाँ पे भी लगा दूं तो ये इसके अंदर मिक्स हो जाएंगे, ठीक है। अब अक्सर औकात क्या होता है, जब आप एक लाइन पे किसी चीज को लेके आते हैं ना तो वो आपस में मर्ज हो जाती हैं and you can not separate those things, सही है। पहली बात तो ये, ये हम अगर वाई एक्सिस पे इन सभी को लेके आए तब होता है। अगर एक्स एक्सिस पे लेके आए तो रेड और ग्रीन यहाँ पे इसी तरह मर्ज हो जाएंगे। ये जो ऊपर से है ना, मैं इनको नीचे लेके आ रहा हूँ ये वाले पॉइंट्स को, और ब्लू जो है वो सेपरेट हो जाएगा। तो t-SNE क्या करता है, सारे डेटा को पहले टू डायमेंशन पे लेके आता है and then based on that we convert that into number या वन डी लाइन, एक लाइन पे लेके आते हैं। अब यहाँ पे वन डी लाइन क्या है, ये वाली एक लाइन, सॉरी मैं इसको ब्लैक बनाता हूँ ताकि आपको आसान हो जाए। अब यही स्कैटर प्लॉट को मैं वन डी लाइन पे लेके आने वाला हूँ। ये लाइन है जी वन डी, और ये मेरे पास फॉर एग्जांपल ब्लू पॉइंट्स हैं, ये मेरे पास इसके ग्रीन पॉइंट्स हैं, ठीक है, और ये मेरे पास इसके रेड पॉइंट्स हैं। ये मैं यहाँ पे ले आया। और यूजुअली होता क्या है, ये पॉइंट इस तरीके से नहीं लगे होते जैसे मैंने लगाए हैं, these are somewhere like this thing. अब आपको समझ आएगी। यहाँ पे ये रेड जो है इस तरीके से होगा, ठीक है, इस तरीके से, और यहाँ पे ये जो ब्लू है वो इस तरीके से है, और जो ग्रीन है वो इस तरीके से फैला होगा, ठीक है, वन लाइन पे। समझ आ गई बात की। अब होता क्या है, ये जो हमारा डेटा फैला हुआ है इसके ऊपर हमारी टी डिस्ट्रीब्यूशन काउंट होती है। वो कैसे, जहां पे डेटा ज्यादा है, फॉर एग्जांपल ये ब्लू डेटा यहाँ पे ज्यादा पॉइंट्स हैं इसके अगर, तो ये हमारी डिस्ट्रीब्यूशन कुछ इस तरीके से होगी।
ऐसे ही राइट स्क्यूड। और यहाँ पे अगर रेड की बात की जाए तो ये भी कुछ डिफरेंट किस्म की स्क्यूड होगी, ठीक है। तो टी डिस्ट्रीब्यूशन इस जगह पे आके जहां पे ज्यादा पॉइंट्स हैं, फॉर एग्जांपल ये तो मैंने आपको बता दी ना एक छोटी सी एग्जांपल के क्लस्टरिंग ऐसे हो रही है। अब अगर यहाँ पे रेड पॉइंट है, यहाँ पे तीन रेड पॉइंट है और एक रेड पॉइंट यहाँ पे है, एक यहाँ पे है, एंड then green है यहाँ पे और यहाँ पे ब्लू है। क्या होगा, ये चेक करेगा, ये वाला रेड पॉइंट एडजस्ट करेगा और अपने इर्द गिर्द देखेगा कि मैं किसके साथ बिलोंग करता हूँ, ठीक है, वो इर्द गिर्द देखेगा और प्रॉपर्टीज की बेस पे सिमिलैरिटीज का डिस्टेंस फाइंड करेगा, जिसे सिमिलैरिटी डिस्टेंस भी बोला जाता है या सिमिलैरिटी इंडेक्स भी बोला जाता है, या सिमिलैरिटी पैरामीटर भी बोला जाता है। तो वो सिमिलैरिटी का डिस्टेंस फाइंड आउट करेगा। अगर ये बिल्कुल पास पास है तो जाहिर बात है ये पास आ जाएगा, but on the other side अगर यहां से कोई दूर बैठा हुआ है डिस्टेंस में तो ये क्या करेगा, ये वाला पॉइंट दूसरे को रिपेल करेगा और ये अट्रैक्ट कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पे ज्यादा पॉइंट्स ऑलरेडी पड़े हुए हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट उठ के यहाँ पे आ जाएगा अट्रैक्शन की बेस पे कि ये हमारे जैसा हमें दे दो। और आहिस्ता आहिस्ता ये ब्लू वाले भी ऐसे करेंगे, जिस साइड पे जाना होगा इन्होंने ऐसे जाते रहेंगे, इसी तरह ग्रीन वाले भी ऐसे करेंगे, अट्रैक्शन और रिपल्शन की बेस पे एक पॉइंट पे आ जाएंगे। एट the end हमारे पास क्या होगा, हमारे पास हर किसी का अलहदा से एक क्लस्टर बन जाएगा। This is not very simple कि जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ इसी तरीके से होता है, लेकिन हमारे पास ये बेसिकली सिमिलैरिटी इंडेक्स काउंट होता है। वो किस तरीके से काउंट होता है वो भी हम देख लेते हैं। यहाँ पे हमारे पास ये पॉइंट है, ठीक है, और हमारे पास ये दूसरा पॉइंट है। सही हो गया, समझ आ गई यहाँ तक। अब हमने यहां से यहां का डिस्टेंस फाइंड आउट करना है कि ये कितने दूर लाई कर रहे हैं ऑन अ लाइन, ठीक है। और इसके दो तरीके हैं, एक तो आप डिस्ट्रीब्यूशन फाइंड आउट कर लें, फॉर एग्जांपल आप इस तरीके से इनको ड्रॉ करें, मैं यहीं पे इन्हें ड्रॉ कर देता हूं, और ये based on the black points आप ड्रॉ कर रहे हैं, सही है। ये क्या करेगा, यहां से इसका डिस्टेंस फाइंड आउट करेगा और जो दूसरा पॉइंट है उसका डिस्टेंस फाइंड आउट करेगा, and then you can clarify the distance between these two either और this to. और ये किस बेस पे फाइंड आउट करेगा, आपकी ये टी डिस्ट्रीब्यूशन की बेस पे, ठीक है। और टी डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर वो डिस्ट्रीब्यूशन का पॉइंट यानी कि रेंज में आ रहा है या नहीं आ रहा है, इस पे सारा डिपेंड करता है कि डेटा किस जगह पे जाएगा। एंड एट the end ये डिस्टेंस क्लोज और फार होने की बेस पे अपने जहां पे ज्यादा पॉइंट्स होंगे, जाहिर बात है वो मीन के ज्यादा क्लोज होगा, तो इसका मतलब है कि बाकी डेटा सेट जो मीन से थोड़े से दूर हैं वो भी पास आ जाएंगे एज कंपेयर टू that, और वो टी डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर इन्वॉल्व हो जाएंगे। यानी कि एक टी डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर जितने पॉइंट्स होंगे वो उस डेटा सेट से बिलोंग करेंगे। तो हमारे पास एट the end data का दगड़ मगड़ हुआ होना वो अलग बात है, जब हमारे पास एट the end iterations चलती जाएंगी हर एक की सेपरेट टी डिस्ट्रीब्यूशन बनती जाएगी, and then we can say कि ये सेपरेट क्लस्टर है, ये वाला सेपरेट क्लस्टर है, ये वाला सेपरेट क्लस्टर है।
और इन्हीं की बेस पे हमारा डेटा जो है एक जगह पे काउंट डाउन हो जाएगा। तो इस, इसकी बेस पे ये क्लस्टर्स बनते हैं और इसी वजह से इसे नॉन लीनियर डिस्ट्रीब्यूशन बोला जाता है। लीनियर क्या थी? लीनियर अलजबरा जिसके अंदर यूज हुआ था, मैट्रिक्स को तोड़ के डिकम्पोज करके आइगन वेक्टर आइगन वैल्यूज निकाल के हम सारा कुछ कर रहे थे, ठीक है। मुझे पता है दिस इज नॉट कंप्यूटेशनली, मतलब रियली इजी टू अंडरस्टैंड, जाहिर बात है पूरे का पूरा मेथड है, लेकिन इसी वजह से इसका एक पेपर है जो मैं आपको अभी सेंड कर रहा हूँ। ये 2008 में मेथड आया है, आपको अभी मैंने इसका पेपर सेंड किया है, visualising data using t-SNE। Keep in mind t-SNE feature reduction या एक्सट्रैक्शन का मेथड नहीं है। This is a method to visualize the data on one dimension या टू डायमेंशन। अब वो विजुअलाइजेशन हमें बताती है कि कौन सा डेटा आपने सेलेक्ट करना है, सही है ना। पीसीए मेथड है जो मैंने आपको असाइनमेंट दी थी ना, क्या पीसीए एक मेथड है फीचर सिलेक्शन का? नहीं, मेथड नहीं है, but this is a technique to visualize the data जिसकी बेस पे आप सिलेक्ट करते हैं कि कौन सा मेथड आपने इन्वॉल्व रखना है अपने एनालिसिस के अंदर। और इसके साथ ही एक गूगल ब्रेन्स वालों ने, डिस्टिल का अगर किसी को नाम पता है, उन्होंने ये बहुत अलग किस्म का एक ब्लॉग जो है वो लिखा हुआ है और ये अभी हम देखने भी वाले हैं। और इसके अंदर जाहिर बात है मैथमेटिकल इक्वेशंस भी हैं और सारा कुछ है। We will see that now और देन वी विल एनालाइज कि हम किस तरीके से इन सारी चीज़ों को देख सकते हैं और एट द एंड हमारा मेथड क्या होना चाहिए। Just give me one second. ये आपके सामने जी ये स्क्रीन नज़र आ रही होगी आपको, ये भी मैंने आपको स्क्रीन, ये वाला लिंक सेंड किया है, how to use t-SNE effectively, ठीक है, t-SNE किस तरीके से आप इफेक्टिवली यूज कर सकते हैं। और दूसरा मैंने एक पेपर आपको अभी भेजा है, वो ये है, ये वाला पेपर है विजुअलाइजिंग डेटा यूजिंग t-SNE। ये 2008 के अंदर लॉरेंस वान देर मार्टिन, वान देर मार्टिन, ये बेसिकली जर्मन है और डच है, सॉरी डच, नीदरलैंड के अंदर इनके वान देर बहुत आता है, फॉन देर, समथिंग लाइक दैट। खैर इसने ये वाला एल्गोरिथम इन दोनों ने बनाया है, खासतौर पे जेफ्री हिंटन जो कनाडा से हैं और नीदरलैंड से। तो अगर आपको t-SNE में कोई प्रॉब्लम हो तो आप इनकी पब्लिकेशंस फ्यूचर में भी देख सकते हैं। And here they mention a lot of you know किस तरीके से कैलकुलेशन होगी, प्रोबेबिलिटी क्या होगी, और ये प्रोबेबिलिटी की बेस पे चल रहे हैं बेसिकली। इसमें लीनियर अलजेब्रा नहीं है, ये प्रोबेबिलिटी एक्सपोनेंशियल और ये सारी चीज़ों की बेस पे चलते हैं। So you can see that. और there are many many equations in there, हमें ये करने की ज़रूरत नहीं है। एट द एंड हमारे पास जो t-SNE है, ग्रेडियंट ऑफ t-SNE, वो इस तरीके से बनता है और ये बेटर ग्रेडियंट आपको देता है डिफरेंट ग्रुप्स का। एट द एंड हमारा मकसद यह है कि बड़े डेटा को चेक करना किस तरह का दिखता है from one point of view, ठीक है। तो वो अगर हमें पॉइंट अच्छा नहीं मिला तो हम कुछ नहीं कर सकते। उस पॉइंट को ढूँढने की सारी टेक्निक्स हैं ये, पीसीए भी, एसवीडी भी, t-SNE भी, ठीक है। सो कीप इन माइंड ये एक पेपर है। जाहिर बात है अगर आप बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं और आप इस फील्ड में आगे जाना चाहते हैं, so I would highly recommend to read this paper.
मैंने पढ़ा, यकीन माने मज़ा आता है देख के। और t-SNE सिर्फ साइकिट लर्न नहीं बल्कि deep learning के अंदर भी यूज होता है, we will use that one. अच्छा, दूसरा ये डिस्टिल वालों का जो एक ब्लॉग है, this is very nice one, how to use t-SNE effectively. इतना नाइस है, लुक, ये इटरेशंस की बेस पे सारा हो रहा है। ये स्टेप्स जो हैं ये इटरेशंस हैं, ठीक है। क्या हो रहा है, आप यहाँ पे वैल्यू सेट करते हैं, इसके दो मेन पैरामीटर्स हैं, एक परप्लेक्सिटी है और सेकंड आपकी डाइवर्जेंस है, ठीक है। और ये आप इटरेशंस तीन आप कर लें, तीन इसके मेन पैरामीटर्स जिनको आप ट्यून करते हैं। मैं तीनों को आपको बताता हूँ, but for now you will see कि डेटा हमारा कुछ इस तरीके से होता है। ये मैंने बताया है जनाब, स्टार्ट करता हूँ, ये डेटा इस तरीके से, ये आपको पॉइंट ऑफ व्यू मिल गया आपका। और जैसे ये इटरेशन बढ़ती जा रही है, एक पॉइंट ऐसा आ रहा है कि इटरेशन को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, ठीक है। चेक कीजिएगा, यहाँ पे डेटा सेट हो गया 280 स्टेप्स के ऊपर, मतलब 280 दफा इटरेट हुआ ये काम, ठीक है। तो क्या होता है, स्टेप वन क्या है, टू क्या है, थ्री क्या है, अभी हम देखते हैं, just to show you an idea. ये चेक करें, आपको एक पॉइंट ऑफ व्यू ऐसा मिलता है जिसकी बेस पे आप चेक करते हैं। और आप चेक कीजिएगा, गौर कीजिएगा, एक स्टेप आएगा, ये यहाँ पे एक जैसे हो जाते हैं, फिर पास आते हैं, फिर दूर जाते हैं। लुक, इसका मतलब ये है कि इटरेशन का नंबर जो है डिपेंड करता है आपने कैसे चूज करना है। We will see that. तीसरा ये वाली एग्जांपल है, एक लिमिट से आगे जाएंगे तो ये दोबारा से स्टार्ट हो जाएगा फिर, ठीक है। और ये डेटा की डिस्ट्रीब्यूशन बड़ी क्लियर भी आपको बताता है, समथिंग लाइक दिस। देखिएगा, अगर मैं पॉइंट्स यहाँ पे बढ़ाता हूँ, लुक, तो ये आपका डेटा ही है जो इसके अंदर इस तरीके से आपको नजर आ जाता है, ठीक है। एंड then आपका डेटा इस तरीके से भी आपको नजर आ सकता है। If you have more data like this, इसका मतलब ये है कि ये वाला डेटा पॉइंट्स इसके साथ यूनियन के अंदर है, मतलब ऑरेंज का और इसका आपस में था। अगर हमारे पास यहाँ पे डीबी स्कैन होता तो क्या करता, डीबी स्कैन क्या करता, वो इसको देखता ही ना, ठीक है। हायरार्किकल क्लस्टरिंग का डिफरेंट मकसद था। पी पीसीए क्या करता, पीसीए इसको लहदा कर देता, इसको लहदा कर देता। t-SNE का क्या मकसद है, उसके अंदर पड़े हुओं को भी बता रहा है कि ये उससे रिलेटेड है, ठीक है, based on the similarity index जो हमने आपको अभी बताया, सिमिलैरिटी डिस्टेंस, और वो स्केल भी होता है। खैर बाय द वे, तो इस तरीके से आप फाइंड आउट कर सकते हैं इजीली। ये चेक कीजिएगा।
ये इसके पीछे बाकायदा आपका वो पूरा कोड चल रहा है, उन्होंने जो पूरा एल्गोरिथम बनाया हुआ है, and that's why you can see आपका डेटा बिल्कुल स्टार्ट में इस तरीके से था, फैला हुआ, आपको पॉइंट ऑफ व्यू ढूंढते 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 अब ये पॉइंट ऑफ व्यू ढूंढा जा रहा है, ये पॉइंट ऑफ व्यू मिला, ये भी नहीं ठीक, ये भी नहीं ठीक, दिस इज समहाउ फाइन। तो सिमिलर डेटा एक साइड पे आ गया, ट्रांजिशन वाला एक साइड पे, and so on and so forth. ठीक है, अब यहाँ पे चेक कीजिएगा, यहाँ पे क्या हो रहा है, कोई बता सकता है? जो मर्जी करती जाए तकरीबन सारे सिमिलर ही हैं पॉइंट्स, तो वो उसने बताना ही नहीं है कि ये डिफरेंट है। ठीक है, so these are the things. बाकी ये वाला जो मेथड है इसके अंदर हाइपर पैरामीटर्स कौन कौन से हैं वो देखना। अब मैं आपको तीन हाइपर पैरामीटर इसके मेनली बताऊंगा, दो इन्होंने बड़े अच्छे तरीके से डिफाइन किए हैं, कुछ नहीं किए। ठीक है, आपने अगर t-SNE मेथड को देखना है, सबसे पहले सारी बात है आपको पता होना चाहिए कि ये किसने बनाया, क्यों बनाया, किस फील्ड में है, किस वजह से है। और यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स इन्होंने दिए हैं, मैं इसी वजह से इसी ब्लॉग को आपके सामने लेके आ रहा हूँ क्योंकि दिस इज वेल रिटन, और इसके अंदर जो मेन चीज़ है वो मैं आपको बताता हूँ। द हाइपर पैरामीटर जो रियली मैटर करते हैं, जो असल में इस एल्गोरिथम की जान है, अगर आप ये हाइपर पैरामीटर को अच्छे तरह ट्यून नहीं ना करते तो आपका क्या मसला बनना है, ये वाला मसला मैं भी आपको दिखाता हूँ। ये चेक कीजिएगा, ये मैंने बनाया, यहाँ पे मैंने स्टेप्स जो हैं वो चलते जा रहे हैं, चलते जा रहे हैं, चलते जा रहे हैं। अगर मुझे पता ही नहीं होगा कि मैंने कितने स्टेप्स रखने हैं यहाँ पे, ये इटरेशन कितनी रखनी है या परप्लेक्सिटी मैंने कितनी रखनी है, तो ये डेटा इस तरीके से घूमता ही रहेगा बस, और एक पॉइंट आएगा फिर जाके ये कहीं डिस्ट्रीब्यूट होगा। और अगर हमने ये पॉइंट वो अचीव ही ना किया तो हमारे पास क्लस्टरिंग नहीं होगी। सो, पहला है परप्लेक्सिटी, फिर डायमेंशन है, फिर आपके पास स्टेप्स हैं, ठीक है, नंबर ऑफ पॉइंट्स हैं, एप्सिलॉन की वैल्यू है, एंड देन डाइवर्जेंस है। दीज आर फ्यू पैरामीटर्स जो आपको वैसे भी पता चल जाएंगे when you will read this. But on the other side हम पहले पैरामीटर की तरफ जाते हैं। Let's start with the hello world of t-SNE, a data set of two widely separated cluster. To make things as simple as possible, we will consider cluster in 2D plane. जाहिर बात है वो x और y के अंदर उसे ड्रॉ करने लगे हैं। जो टू क्लस्टर्स हैं वो यहाँ पे ओरिजिनली इस तरीके से, हमें पहले ही पता है कि ओरिजिनली ये है। अब हमने देखना है कि t-SNE इसको कैसे डिवाइड करता है। समझ रहे हैं बात को? आयरस का हमें पहले पता है, लेकिन हम आयरस के पहले चार कॉलम देंगे, उसकी बेस पे वो डिवाइड करें। हम उसको ये नहीं बता रहे कि क्लस्टर ये है। समझ रहे हैं ना बात को? अनसुपरवाइज में यही होता है ना, एक्स होता है वाई नहीं होता। तो हमने क्या किया, the diagram at right shows t-SNE plots for five different perplexity values. Perplexity क्या होता है वी विल सी नाउ। आपने अंदाजा लगाना है कि डेफिनेशन इसकी क्या होगी, देन वी विल डिफाइन। हमने यहाँ पे स्टेप्स रखे 5000 for all of these values. यहाँ पे परप्लेक्सिटी 2 है, यहाँ पे 5 है, यहाँ पे 30, 50 एंड 100। आपको क्या लगता है कहाँ पे सबसे बेस्ट दो क्लस्टर हमें शो हुए हैं?
जो ओरिजिनल के आसपास है, 50 के ऊपर, राइट। 30 को भी हम कह सकते हैं कि ठीक है यार, बनता है काम, मतलब हम कह सकते हैं 50 भी ठीक है। ये क्लस्टर तो नहीं बने ना, ये रंग आ गया है कि वो अलग बात है, लेकिन still the difference between the points is really big, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि ये वैल्यू 30 की ठीक है और ये 50 की भी ठीक है, अराउंड अबाउट दिस। अब यहाँ पे चेक करते हैं, With perplexity values in the range 5 to 50 suggested by Van der Maaten and Hinton, the diagram do shows these clusters. इसका मतलब जिन्होंने एल्गोरिथम बनाया उन्होंने बोला 5 से 50 रखो। अब जिन लोगों ने ये t-SNE का एल्गोरिथम पढ़ा ही नहीं है वो क्या करेंगे, वो करेंगे 5 से 200 तक, 800 तक, 900 तक। लेकिन टू डी क्लस्टर यानी कि टू डी प्लेन के अंदर अगर आपने दो क्लस्टर्स को डिफाइन करना है, so it would be nice कि आप 5 से 50 तक रखें वैल्यू। ठीक है जी, समझ आ गई बात की। ये उन्होंने बताया, although with very different, very, with very different shapes outside that range things get a little weird. जारी बात है, आप चला t-SNE रहे हैं, आपको चलाने का पता नहीं है, आपने कहना खराब है। मिसाल मैं देता हूँ बड़ी अच्छी, मियाँ साहब आप आटा कौन सा ले आए हैं, सारी रोटियां जली बन रही हैं। मिसाल समझ आई कुछ, कि रोटियां खुद नहीं बनाने आती लेकिन आटे का कसूर है। सो बेस्ड ऑन दैट आप अंदाजा इजीली लगा सकते हैं। अक्सर औकात लोगों को खुद पता नहीं होता मॉडल को ट्यून कैसे करना है और वो कहते हैं कि ये तो चल ही नहीं रहा सही। सो यहाँ पे वही सीन है कि हमें पता होना चाहिए कि वैल्यू कौन सी है। With perplexity 2, local variation dominate. Local variation dominate. Local variation और ग्लोबल वेरिएशन दो चीजें हैं। लोकल वेरिएशन वो वेरिएशन होती है जो एक ही क्लस्टर की विद इन क्लस्टर वेरिएशन है, याद है ना। और ग्लोबल वेरिएशन क्या हुई, जो एक क्लस्टर की बाकी क्लस्टर्स के साथ वेरिएशन है। सही है। लोकल और आपको ग्लोबल की समझ आ गई। Let's see. The image for perplexity 100 with merge cluster illustrate a pitfall. ये चेक करें, यहाँ पे क्या हुआ है, जहां पे 2 से स्टार्ट किया था उससे भी ज्यादा बेड़ा गर्क हो गया 100 पे। ठीक है, क्यों? क्योंकि एल्गोरिथम प्रॉपरली काम ही नहीं किया। The perplexity really should be smaller than the number of points. कौन सा पॉइंट नोट किया यहाँ पे जी? जितने पॉइंट्स हैं उससे परप्लेक्सिटी स्मॉल होनी चाहिए। हो सकता है यहाँ पे पॉइंट्स 100 हो ही ना। इसका मतलब ये है कि आपने जब भी परप्लेक्सिटी की वैल्यू रखनी है, it should be less than the values जो आपके पास हैं, मतलब सैंपल साइज से कम हो। Implementations can give unexpected behaviour otherwise. ठीक है, अब परप्लेक्सिटी की जरा डेफिनेशन देखेंगे आप लोग के परप्लेक्सिटी होती क्या है। सिर्फ t-SNE के अंदर परप्लेक्सिटी क्या है, एक, एक लाइनर की डेफिनेशन है और बड़ी जबरदस्त है।
परप्लेक्सिटी। मैंने आपको स्टार्ट में बताया कि t-SNE का एक मेथड है, t-SNE का एक फायदा है, t-SNE का एक मेन प्रो है कि ये डेटा की स्ट्रक्चर को मेंटेन रखता है, t-SNE एल्गोरिथम। तो डेटा की स्ट्रक्चर एक ग्लोबल स्ट्रक्चर होती है, एक लोकल स्ट्रक्चर होती है। परप्लेक्सिटी वैल्यू होती है कि डेटा की ग्लोबल और लोकल स्ट्रक्चर को मेंटेन रखा जाए, ठीक है। और ये परप्लेक्सिटी एक पैरामीटर है, ये गेस करता है कि मेथड्स के अंदर जो डेटा की स्ट्रक्चर है, यानी कि डेटा किस तरीके से बना हुआ है और उसकी लोकल और ग्लोबल स्ट्रक्चर ओरिजिनल से कितनी वेरी कर रही है, उन चीजों को ये चेक करता है, ठीक है। मतलब ये इन अ सेंस ये इंफॉर्मेशन को मेजर करता है, ठीक है। और इसके अंदर आप ग्लोबल एंड लोकल स्ट्रक्चर का पैरामीटर काउंट करते हैं कि ये जो ओरिजिनल डेटा दिया हुआ था उससे कितना डेविएट कर रहा है या नहीं कर रहा। मैं एक मिसाल देता हूँ, यहाँ पे परप्लेक्सिटी हमारे पास हंड्रेड है, ठीक है, और यहाँ पे हमारे पास परप्लेक्सिटी जो है वो फिफ्टी है। मैं यहाँ पे इस पे क्लिक करता हूँ, हमें पता चल रहा है कि यहाँ पे परप्लेक्सिटी जब हमने फिफ्टी की है तो हमारे पास डेटा जो है स्टार्ट होके फिफ्टी परप्लेक्सिटी के बाद क्लस्टर्स के अंदर डिवाइड हो गया सिंपली, ठीक है। क्लस्टर के अंदर डिवाइड होके उसका ग्लोबल एंड लोकल जो स्ट्रक्चर है वो मेंटेन रहा है। हंड्रेड पे जाके ये चेंज हो गया और दो पे भी चेंज हो गया। इसका मतलब ये है कि ये इंफॉर्मेशन है, exact information of the data structure from local to the global maintenance. मतलब ग्लोबल स्ट्रक्चर की मेंटेनेंस और ग्लोबल स्ट्रक्चर, लोकल स्ट्रक्चर की मेंटेनेंस का जो एग्जैक्ट पैरामीटर है जो ओरिजिनल डेटा का था वही इसके अंदर आपने मेंटेन रखना होता है। तो usually how loosely the points are attracted to each other simply, सही है।
ओके जी, किसी को इसकी समझ नहीं आई अभी तक तो बता सकते हैं परप्लेक्सिटी। ये मैंने आपको आसान करके इस वजह से बताया ताकि आपको पता हो। रीज़न ये है कि इसके पीछे एंट्रोपी का, शॉनन डिस्ट्रीब्यूशन, गॉसियन डिस्ट्रीब्यूशन का चक्कर है। जब आप इसे रीड आउट करेंगे आपको ज़्यादा समझ आएगी, जारी बात है। हमारा मेन मकसद ये है इसको यूटिलाइज करना। पहला पैरामीटर आपको परप्लेक्सिटी की समझ आ गई कि it should be from 5 to 50 और आपकी डेट पे, आपके जो डेटा पे डिपेंड करता है। हम एक प्लॉट भी ड्रॉ करते हैं जिसकी बेस पे हम चेक कर सकते हैं कि कितना हमने इसकी वैल्यू रखनी है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप एक प्लॉट ड्रॉ करें t-SNE में, जो मैं आपको बताऊंगा डाइवर्जेंस और परप्लेक्सिटी का, डाइवर्जेंस अगर वहां पे जीरो हो जाती है यानी कि एक न्यूट्रल पे आ जाती है, then we will check that number. जैसे एल्बो मेथड था ना, ऐसे हम परप्लेक्सिटी का नंबर भी चेक कर सकते हैं। So we will see that. दूसरी चीज पे चलते हैं जी। Then each of plot above was made with 5000 iteration with learning rate of often called epsilon, यानी कि जो लर्निंग रेट है वो एप्सिलॉन है यहाँ पे of 10 and had reached a point of stability by uh, at step at 5000। मतलब ये ये जो बनाए हैं ना यहाँ पे ये वैल्यूज है इसकी, पॉइंट्स हमारे पास पर क्लस्टर 50 है, तो इस वजह से हमारे पास 50 जो था वो बेस्ट नंबर था परप्लेक्सिटी का। समझ आई बात की? जैसे हमने 100 किया वो खराब हो गया, यानी कि यहां पे ये देखिएगा, यहां पे मैंने परप्लेक्सिटी को 100 किया तो ये खराब हो गया। अगर मैं इसको उठा के 50 पे वापस ले जाऊं, ये सेट हो गया। 54 करता हूं फिर भी तकरीबन सेट है, but it's not giving us a nice cluster. 58 उसकी डायरेक्शन चेंज हो ही जाएगी, and then at the end एक पॉइंट आएगा, ये चेंज हो जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि जो उन्होंने एक थ्योरी दी है कि द पॉइंट्स पर क्लस्टर जो दिए हैं आपको लाइक 50 है, वो परप्लेक्सिटी का नंबर उससे ज्यादा नहीं होना चाहिए, पहली चीज होगी। दूसरी डायमेंशन का मतलब क्या है कि हमारे क्लस्टर कितने बन रहे हैं। अगर मैं यहाँ पे 42 पे जाऊं तो हमारे पास दो क्लस्टर्स बन रहे हैं ना, दो डायमेंशन है, राइट। अब मैं इसी को अगर मैं 3 करूं, 4 कर लेता हूं, हमारे पास जो वैल्यूज हैं वो टोटल चेंज करेंगे तो हमारे पास एक अच्छा रिजल्ट आएगा, 8, 10।
19, उसकी बेस पे हमारे पास दो, जो दो मेजर क्लासेस आ रही हैं हमारे पास, वो भी चेंज होता जाएगा। फॉर एग्जाम्पल ये हमारे फीचर्स हैं, फीचर्स की बेस पे दो क्लस्टर बन रहे हैं हमारे पास, ठीक है। और एप्सिलॉन जो है हमारे पास, जो मैंने आपको बताया यहाँ पे, दिस इज किधर गया, this is the learning rate, ठीक है। अच्छा, how much difference do those value make? In our experience, the most important thing is to iterate until reaching a stable configuration. यानी कि स्टेबल, जहां पे क्लस्टर सेपरेट हो गए उस पॉइंट पे रुक जाओ। अब यहाँ पे चेक करते हैं, उन्होंने यहाँ पे अब परप्लेक्सिटी की वैल्यू 30 रखी हुई है, सिर्फ 30, ठीक है। अब स्टेप्स की उन्होंने चेंज करना स्टार्ट कर दिया। The image above shows 5 different runs at perplexity 30. The first 4 were stopped before stability. After 10, 20, 60 and 120 steps, you can see layouts with seeming one-dimensional and even point-like images of the clusters, like this one. ठीक है, thirty, uh, sorry, 10, 20, 60, 120. जैसे उन्होंने बोला कि if you see a t-SNE plot with a strange pinched shape, यानी कि इस तरह की अगर strange pinched shape, pinch भला क्या होता है, पिंच करना किसी को क्या होता है, वो चुटकी काटना, समझ रहे हैं, गाल अच्छी खासी टी डिस्ट्रीब्यूशन की उसको उठा के पिंच करके आप नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर दें, ठीक है, समझ रहे हैं बात को। तो पिंच शेप की अगर आपके पास क्लस्टर है वो क्लस्टर नहीं होते, ठीक है। मतलब यहाँ पे अगर आप कहें कि दो सेपरेट हो गए दैट्स इट, मेरा तो काम हो गया, नहीं भाई, ये पिंच्ड शेप है। Chances are the process was stop too early. इसका मतलब ये है, अब देखिएगा जरा बात सुने, जब आप किसी चीज को इटरेट कर रहे हैं और वो पिंच शेप में क्लस्टर दे रही है, इसका मतलब ये टू अर्ली स्टॉप हो गया point. Now you have to increase the iteration number. आपका क्वेश्चन होगा ना हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग में कि हमने कब फाइंड आउट करना है कि ये वाली इटरेशन इनफ है या स्टेप्स इनफ है। यू कैन से कि जब पिंच शेप है तो अभी कम है, और आने दो, और आने दो, जब तक ये फैल के समथिंग लाइक दिस नहीं हो जाते या इस तरीके से। Unfortunately, there is no fixed number of steps that yield a stable result. Different data set can require different number of iteration to converge. इसका मतलब ये हुआ कि t-SNE जो है ये डिफरेंट डेटा पे डिफरेंट तरीके से काम करता है, जो हमारे एक असम्पशन को आगे लेके आता है कि जब हमारे पास डेटा हैवी किस्म का होगा, सानू नहीं पता कितनी इटरेशन चलनी है, we don't know anything about that. So that that comes under the test and trial method. फिर आपने टेस्ट एंड ट्रायल की बेस पे चेक करना है कि कौन सी चीज ज्यादा काम कर रही है और कौन सी कम काम कर रही है। ठीक हो गया, ओके। हमारे पास दो पैरामीटर आ गए, पहला है हमारे पास परप्लेक्सिटी, दूसरा आ गया स्टेप्स, कि कब स्टेबल होगा रिजल्ट बनना, कितनी दफा हमने चलाना है एल्गोरिथम। ठीक है, Okay, another natural question is whether different runs with the same hyperparameter produce the same results. In this simple two cluster example, the most of other we discuss, multiple runs gives the same global shape. Certain data sets, however, yield markedly different diagrams on different runs. We have given example, so on and so forth. इसको हम छोड़ते हैं। अच्छा जी, अब अगली बात पे चलते हैं। Cluster size in t-SNE plot mean nothing. ये एक हेडिंग है यहाँ पे कि अगर आपका क्लस्टर का साइज बड़ा बन रहा है, छोटा बन रहा है, दरमियाना बन रहा है, भालू बनेगा, शेर बनेगा, चीता बनेगा, हाथी बनेगा, वही वाला हिसाब, तो आप किस तरीके से उसको देखेंगे। उन्होंने यहाँ पे मेन हेडिंग ये दी है, दैट मींस नथिंग। अब हम देखते हैं कैसे। So far so good, but what if the two clusters have different standard deviations? समझ रहे हैं बात को? एक क्लस्टर की स्टैंडर्ड डेविएशन कम है, एक की बड़ी है। जाहिर बात है जब बड़ी क्लस्टर की स्टैंडर्ड डेविएशन है तो क्लस्टर की शेप भी बड़ी होगी, साइज भी बड़ा होगा। So and so different sizes. By size we mean bounding box measurement, not the number of points. Size का मतलब ये नहीं है कि नंबर ऑफ पॉइंट्स बढ़ जाएंगे, वो कितना फैले हैं पॉइंट्स एक दूसरे से, वो बढ़ने के बात हो रही है, ठीक है। फ्रीक्वेंसी वही रहनी है, 50 के पॉइंट 50 ही रहने हैं, वो कितना दूर दूर है, कितना बड़ा साइज बना रहे हैं, उसको हम देख रहे हैं। बाउंडिंग बॉक्स क्या होता है? बाउंडिंग बॉक्स होता है कि आप कोई भी क्लस्टर बनाएं और उसकी कितना वो एरिया घेर रहे हैं, ठीक है, कितनी, किस बॉक्स के अंदर वो क्लस्टर है। यानी कि अंगूर है ना, आप लेके जा रहे हैं, उसको किसी शॉपर में डाल के ऐसे जोर से गिरा लगाएं, वो जो उसके इर्द गिर्द है वो उसका बाउंडिंग बॉक्स हो जाता है, ठीक है। तो बाउंडिंग बॉक्स जो है वो हमने देखना है। अब इसको चेक करते हैं। अब यहाँ पे आप चेक करें जनाब, मैं इसको थोड़ा सा, यहाँ पे हमारे पास डिफरेंट वैल्यूज हैं परप्लेक्सिटी की अगेन, और 5000 पे हम चेक कर रहे हैं और डिफरेंट साइजेस हैं। Let's see, surprisingly the two cluster look about the same size in t-SNE plots. What's going on? The t-SNE algorithm adapts its notion of distance to regional density, density, uh, density variation in the data set. So at the end, simple here, to be clear, यहाँ पे जब भी हमारा डेटा सेट स्टेबल होगा उस पॉइंट के ऊपर आपके जो क्लस्टर है ना वो आपको क्लियरली नजर आना स्टार्ट हो जाएंगे। सिर्फ वो पिंच नहीं होने चाहिए, सिंपल सी बात है। अगर वो पिंच होंगे यू नीड मोर इटरेशन। अगर वो एक पॉइंट से दोबारा फैलने स्टार्ट हो गए हैं आपको वहीं पे रुकना है। मैं अगर आपको एक एग्जांपल दूं जो अभी हमने यहाँ पे देखी है, ये चेक कीजिएगा, ये क्या हो रहा है, ये वापस आए हैं, अब यहाँ पे स्टेबल हो गए हैं, लेकिन giving you a kind of donut shape, ऐसे ही है। अब अगर मैं इसी को ले जाऊं जनाब 75 पे, लेट्स सी, चेक करें, आपका क्लस्टर डिफरेंट बन रहा है, शेप उसकी डिफरेंट बन रही है। जैसे मैं इसको लेके जाता हूं 100 पे।
सेंटर में आपके क्या आ रहा है, यहाँ पे स्पेस आने लगी है। इसका मतलब ये है कि बाउंडिंग बॉक्स जो यहाँ पे हमें वैल्यू दे रहा है, this is different than the other one जो हमारे पास 75 पे आई थी। और वैसे भी जब 75 हमने लेने हैं पॉइंट्स पर क्लस्टर, तो हमारी परप्लेक्सिटी 75 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। So if we do like this, अब जितने मर्जी स्टेप्स होते जाएं हमारे पास जो शेप आनी क्लस्टर की, दैट विल नॉट डिफर, ठीक है। तो इसका मतलब यह है कि साइज कम हो ज्यादा हो doesn't matter, you should be careful about the data distribution कि उसका डिस्टेंस कैसा है। आपको भी पता है एक क्लस्टर का अगर t-Distribution डिफरेंट है तो दूसरे का डिफरेंट होगा, सिंपली, सही है। सेकंड, रिलेटिव साइज आप देख ही नहीं सकते t-SNE प्लॉट के अंदर, आपको एक साइड से कुछ और लगेगा, दूसरी साइड से कुछ और होगा, ठीक है। वो अक्सर औकात पाकिस्तान में बचपन में वो आते होते थे ना, इधर से करो तो मौलवी लगता था मुसलमान, दूसरी साइड से करो तो सिख बन जाता था, याद है? ये वही चीज है कि क्लस्टर को एक साइड से देखेंगे वो मौलवी लग रहा होगा, दूसरी साइड से वो सिख बन जाएगा। ये क्योंकि आप एक पॉइंट ऑफ व्यू देख रहे हैं ना पूरे डेटा में, अगर आप याद करें जो मैंने खिलौनों वाली एग्जांपल दी थी, तो आप क्लस्टर का साइज रिलेटिव यानी कि एक दूसरे से कितना बड़ा आप फाइंड आउट नहीं कर सकते t-SNE प्लॉट के अंदर। क्यों? क्योंकि वो उसकी अपनी स्टैंडर्ड डेविएशन है, उसकी अपनी है, उसका डाटा साइज डिफरेंट है, उसका डिफरेंट है। So you can not relatively look into that कि कौन सा क्लस्टर बड़ा है कौन सा छोटा है। सो इस वजह से इन पॉइंट्स को हमें देखना पड़ता है। फिर डिस्टेंस बिटवीन क्लस्टर कौन सी चीज है जी? अब अगर एक क्लस्टर से दूसरा डिस्टेंस देखें, क्या ये मैटर करता है या नहीं करता, उसको पढ़ते हैं आप। देखें हमने t-SNE को क्यों डिटेल में पढ़ना है, क्योंकि ये ऐसा एल्गोरिथम है जो बहुत लेवल पे यूज किया जा रहा है आजकल। अगर आप इसको अच्छे तरीके से यूज करना स्टार्ट कर दें ना t-SNE को, तो अगर आप रिसर्च में हैं या किसी फील्ड में जाना चाहते हो, Dimensionality Reduction या इंपॉर्टेंट फीचर्स एक डेटा के निकालना चाहते हैं, this is one of the best methods there, ठीक है, इस वक्त का। इसके बाद जारी बात है deep learning एल्गोरिथम के साथ भी इसे आप यूज कर सकते हैं, बट फॉर नाउ क्यों, उसकी रीजन यही है कि इतने ज्यादा पैरामीटर ये अपने पास रखता है कि आप इजीली बता सकते हैं कौन सा पैरामीटर इंपॉर्टेंट है कौन सा नहीं, ठीक है। ओके, <clears throat> बोर तो नहीं हो गए? ब्रेक लेनी है तो हम कर सकते हैं, क्योंकि जारी बात है जब मैंने पढ़ाना होता है तो नोट्स मांगे जाते हैं, तो मैंने कहा क्यों ना इस अच्छे ब्लॉग से स्टार्ट किया जाए, क्योंकि मैंने भी यहीं से देख के पढ़ाना था आपको, सीधी सी बात है। जो स्लाइड्स वगैरह अगर बनानी है समथिंग लाइक दैट, तो बेहतर ये है कि अगर किसी ने अच्छी चीज़ हमें प्रोवाइड की हुई है so we can learn from there.
ओके जी, ओरिजिनल आपके क्लस्टर ये हैं, ओरिजिनल साथ में उन्होंने दिए होते हैं शुरू में, ठीक है। फिर ये टू परप्लेक्सिटी पे and so on and so forth. Original का मतलब ये नहीं है कि आपका डेटा ऑलरेडी लेबल रखता है, हमने नहीं दिया डेटा को लेबल यहाँ पे। ओके, लेट्स स्टार्ट। आप मुझे देख के बता सकते हैं यहाँ पे कौन सा परप्लेक्सिटी का नंबर बेहतर है इन पांचों पिक्चर्स में ओरिजिनल को देखते हुए? ये वाला बेहतर है हंड्रेड परप्लेक्सिटी या फिफ्टी? फाइव टू फिफ्टी नहीं, हम कह सकते फिफ्टी है यहाँ पे। क्यों, मैं आपको बताता हूँ। हमने एल्गोरिथम को ओरिजिनल डेटा नहीं दिया, ये ओरिजिनल हमारे रेफरेंस के लिए क्योंकि हमें पता है। तो अगर इसको मैंने लेबल्स के अलहदा डेटा दे दिया और वो उस स्टेज पे पहुंच गया जितना डिफरेंस ग्रीन या ऑरेंज और ब्लू का था या येलो ब्लू का और ग्रीन का था, वही यहीं पे है। चेक करें आप, गौर करें, ठीक है। और अगर आप गौर करें यहाँ पे हम देखें तो यहाँ पे भी तकरीबन वही डिस्टेंस है। वो अलग बात है कि एक थोड़ा सा दूर है। हम थ्री डी स्पेस की अगर बात करें तो एक अगर दूर है, हो सकता है हमारा जो डायमेंशन है वो देखने का इनके पास है और इससे थोड़ा सा दूर है, लेकिन अगर ग्रीन को थोड़ा सा घुमा के ऐसे ले आए तो स्ट्रक्चर सीधा नहीं हो जाएगा। थ्री डी डायमेंशन की अगर बात करें, ये तो हमने टू डी पे ड्रॉ किया है ना, समझ रहे हैं बात को या नहीं? मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे और यहाँ पे डिस्टेंस सही है, ये जो है ये खराब है। क्यों? क्योंकि ब्लू और ऑरेंज आपस में सिमिलैरिटी इंडेक्स, उनका ग्लोबल जो सिमिलैरिटी स्ट्रक्चर है वो करीब करीब है ओरिजिनल में, और ग्रीन से दोनों दूर हैं। अगर हम इसकी बात करेंगे, ये तो वो बात हुई कि आपने डेटा को क्लस्टर करके सेपरेट कर दिया, because you have to find out the similarity index among the clusters as well, तो वो मैटर करता है। क्यों मैटर करता है? क्योंकि यही तो आपको बताता है कि कौन सी चीज आपके पास है और किस तरीके से आपने कहाँ पे रुकना है। अगर आप यहीं पे रुक जाएं विजुअलाइज करते हुए तो आपके क्लस्टर तो बने नहीं सही तरीके से, ठीक है। और परप्लेक्सिटी की वैल्यू तो आपको बताती है कि ग्लोबल एंड लोकल स्ट्रक्चर कैसी है आपके डेटा की। तो अगर आप थोड़ा सा चेंज करके उसे देख लेंगे कि ग्लोबल स्ट्रक्चर को भी मेंटेन कर ले तो दैट्स नाइस, ठीक है। लोकल को उसने कर लिया हुआ है यहाँ पे, वो यहीं पे हो गया था लोकल, पांच पे लोकल मेंटेनेंस स्टार्ट हो जाती है इफ यू सी हियर, दस पे और होगी, पंद्रह पे और होगी। मैं अगर यहाँ पे दिखाऊं आपको, ये पांच परप्लेक्सिटी पे लोकल मेंटेनेंस स्टार्ट हो गई थी, ठीक है। मैंने दस की या चौदह कर लेता हूँ, चेक करें, और क्लोज क्लोज हो गई। मैं यहाँ पे इसको अट्ठाईस करता हूँ, और ज्यादा क्लोज हो गए। यहाँ पे इसको मैं छत्तीस करता हूँ, और क्लोज हो गए अपने। अब देखिएगा ब्लू ग्रीन के पास जाना स्टार्ट कर देगा। ये मैं करता हूँ इसे पचास, चल भाई निकल जा निकल जा। और सॉरी, ब्लू ऑरेंज के पास जाना स्टार्ट हो गया, नॉट ग्रीन, क्योंकि ओरिजिनल स्ट्रक्चर वो है ना। अब मैं इसको अगर और बढ़ाऊं तो चेक कीजिएगा, अब ग्रीन दूसरी साइड पे जा रहा है, ठीक है, वो जो छोटा हो रहा है ना वो दूसरी साइड पे जा रहा है, ठीक है, ये चेक करें, ये इसको मैं शो कर देता हूं। अब देखिएगा यहाँ पे ग्रीन ग्रीन ही है, लेकिन क्या हुआ है आप चेक कीजिएगा, ये मेरे पास ना दो चीजें पड़ी है, मैं इसकी मिसाल आपको देता हूं। ये मेरे पास कीबोर्ड है, ठीक है, अब यहाँ पे कीबोर्ड के ऊपर अगर आप गौर करें ये कीज है मेरे पास, ठीक है, ये दोनों साइडें मैंने अपने पास रखी हैं, नम पैड वाली साइड भी और ए टू जी वाली भी, ठीक है। अब मैं क्या करने लगा हूं, नम पैड वाली साइड अपने करीब करने लगा हूं ताकि मैं इसको गौर से देखूं और दूसरे को दूर करने लगा हूं। थ्री डी स्पेस में क्या होता है चेक करें, ये ऐसे हुआ पड़ा है डेटा, मेरा नम पैड की कीज मेरे पास है, ब्लू और ऑरेंज मेरे पास है, बट जो ग्रीन है वो दूर हो गया, लेकिन ग्रीन का डिस्टेंस ब्लू और ऑरेंज से उतना ही है। समझ आई थ्री डी स्पेस में कैसे काम होता है? मतलब डिस्टेंस वही है, हमें दूर से नजर आ रहा है क्योंकि हमारा पॉइंट ऑफ व्यू ये बन गया है। अगर पॉइंट ऑफ व्यू ये होता है तो हमें दोनों पास पास नजर आते, अब पॉइंट ऑफ व्यू चेंज हो गया, समझ आई? इसी वजह से कहा गया था शेप मैटर नहीं करती एक पॉइंट पे आके। पिछले में मैंने आपको बताया था ना कि बीच में जो उसका वो जो बाउंडिंग बॉक्स है वो एक पॉइंट पे आके मैटर नहीं करता। क्यों नहीं मैटर करता? वो आपसे दूर है, एट द एंड क्लस्टर वो बन चुका है। हियर दैट मैटर्स के डिस्टेंस किस तरीके से बन रहा है, लेकिन वो अगर थ्री डी स्पेस में सेपरेट होके दोनों का डिस्टेंस क्लोज क्लोज और यहाँ पे दूर है, you can say it's fine. लेकिन there is a way to understand this clearly. हमारा मकसद है लोकल के और ग्लोबल के स्ट्रक्चर को मेंटेन करना। पॉइंट्स पर क्लस्टर कितने हैं हमारे? 50, तो हम 50 से ज्यादा तो जा ही नहीं सकते। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे परफेक्ट कंडीशन आ जानी है हमारे पास अगर गौर करें तो, ठीक है। मैं इसी वजह से ये वाला जो Tutorial है ना इन्होंने वेबसाइट पे दिया हुआ है, इट्स इजियर टू अंडरस्टैंड, इस वजह से हम इस पे काम कर रहे हैं। और यही चीज है, अगर आपको ग्लोबल जियोमेट्री का पता चल जाए ना कि किस तरीके से आप देख रहे हैं उसको, आपको असल अंदाजा हो जाता है कि कैसे ये चीज चल रही है, ठीक है। ओके।
इसको ग्लोबल जियोमेट्री बोला जाता है। जियोमेट्री का तो पता ना क्या है, वो यार जिसमें हम पुरकार और डी और एंगल्स वगैरह यूज करते थे कि एक डिस्टेंस दूसरे पॉइंट से कितना दूर है और एक पॉइंट दूसरे से कितना दूर है, उसको हम वो एंगल लगा के भी फाइंड आउट करते थे। नहीं याद? चलें कोई बात नहीं। खैर, अब नॉइज की अगर बात की जाए, एक डेटा के अंदर हम नॉइज कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं? यहाँ पे हमारे पास 500 पॉइंट है और आपने गौर की होगी कि जब हमने स्टार्ट किया था, इसे चेक कीजिएगा, ये साइड से हमारा व्यू आ रहा है एक पॉइंट पे आके, ठीक है, एक इटरेशन पे आके, एक स्टेप पे आके। नंबर ऑफ पॉइंट्स हमारे पास 500 हैं, डायमेंशंस 100 हैं, ठीक है। अब हमारे पास क्या हम आउटलायर्स या नॉइज इससे देख सकते हैं या नहीं देख सकते? इजी टू अंडरस्टैंड। अगर मैं इसको 100 पे ले जाऊं परप्लेक्सिटी को, आपको इसमें एक्सट्रीम पॉइंट नजर आ रहे होंगे साइडों पे, जो बिल्कुल साइडों पे है, क्योंकि ये बेस्ट पॉइंट ऑफ व्यू है ना। अब इसके थ्रू हम नॉइज को कैसे देख सकते हैं? एनी आइडिया? आपको क्या लगता है किस तरीके से देखा जा सकता है? ये आपके सामने मैं टेक्स्ट भी ले आता हूँ। मैं जरा अपना कैमरा भी साथ साथ सेट कर लूं। आप देखिएगा, क्या हम ये इंट्यूशन बना सकते हैं कि हम नॉइस डेटा में से पकड़ सकें t-SNE को यूज करते हुए?
हाँ जी, आवाज़ आ रही होगी मेरी आपको? सॉरी मेरा कैमरा डिस्टर्ब हो गया था थोड़ा सा। इसके ऊपर मैं आपको एक पॉइंट बता देता हूँ, आपको क्लियर हो जाएगा। आपके पास रैंडम आप डिफरेंट परप्लेक्सिटी की वैल्यूज और डायमेंशंस वगैरह को सेट करके चेक कर सकते हैं कि कहाँ पे हमारे पास जो है वो डेटा जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करके हमें एक्सट्रीम वैल्यूज दे सकता है, ठीक है। और वहां पे आप आइडिया लगा सकते हैं this is an outlier और not, noise है कि नहीं है, ठीक है। बाकी हमारे पास काफी ज्यादा मेथड्स और भी हैं जिसके अंदर के एन एन वगैरह और I Q R method है, so on and so forth, जो गाशियन डिस्ट्रीब्यूशन से हम I Q R के थ्रू निकाल देते हैं 1.5 के साथ मल्टीप्लाई करके, तो बेसिकली आप उससे भी चेक कर सकते हैं। ये जो आपको कंसेप्ट यहाँ पे बताया जा रहा है, this is to सी कि आपका डेटा रैंडमाइज्ड है कि नहीं है। रैंडम डेटा कौन सा होता है? ये ओरिजिनल है इसकी तस्वीर, और यहाँ पे हमने इसका एल्गोरिथम चेक किया है, एक ही किस्म का डेटा दे के विदाउट एनी क्लस्टर्स हमने यहाँ पे देखा है उसे कि किस तरीके से ये डिवाइड हो रहा है, ठीक है। अब आप गौर करें कि हमारे पास अगर 100 डायमेंशन का डेटा है और हम सिर्फ रैंडमनेस चेक कर रहे हैं उसकी, we can see के डेटा यहाँ पे इस तरीके से अच्छे तरीके से क्लस्टर बना रहा है, somehow here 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 and there, लेकिन आउटसाइड पे हमारे क्लस्टर्स नहीं बन रहे।
विच शोज के we need to tweak the data. और हो सकता है कि यहाँ पे हमारे पास आउटलायर्स हों, डेटा में नॉइज हो, डेटा के अंदर काफी एनोमलीज हों जो क्लस्टर से बिल्कुल दूर हैं, ठीक है। So because of that we need to, uh, clear these things beforehand, otherwise we can also put some kind of bounding box inside, क्योंकि जाहिर बात है हाइपर पैरामीटर ट्यून करके we can also use that one, और जिससे हमें अंदाजा हो जाएगा कि किस तरीके से हम डिफरेंट डायमेंशंस के डेटा को, यानी कि अपने जो डेटा है उसके अंदर किस तरीके से रैंडमनेस चेक कर सकते हैं। रैंडमनेस का मुराद ये है कि क्या डेटा सारा एक ही क्लस्टर में आ रहा है। वो मैंने आपको मिसाल दी थी ना कि बड़े सा एक ही पकौड़ा बना के आप कह रहे हैं कि एक क्लस्टर बन गया, ऐसा नहीं होना। We have to see the data, और डेटा की रैंडमनेस आपकी खूबसूरती होती है डेटा की। अगर डेटा रैंडम ना ना हो तो डेटा जो है वो कोई भी इंटुएटिव रिजल्ट नहीं देता। मतलब ये कि वो डेटा नॉर्मल भी नहीं होगा। अगर सारे के सारे बच्चों को बिरयानी पसंद है तो फिर डेटा थोड़ी ना हुआ। डेटा की रैंडमनेस ये है, किसी को, अ, आलू चने पसंद है, किसी को समोसे पसंद है, so on and so forth. तो रैंडमनेस का मतलब है रैंडमली डिफरेंट क्वालिटीज हों एक डेटा की। So this is about randomness. मैं इस पे अब ज्यादा, अ, आपको फोकस करवा के सिर्फ इतनी बात बोलूंगा कि आप इस ब्लॉग को एक दफा जरूर पढ़िएगा, जिसमें topology, shape, so on and so forth काफी चीजें आपको बताई गई हैं, एंड विद क्लियर व्यू कि आप किस चीज को ट्यून करेंगे और क्या होगा आपके पास, ठीक है। And then at the end conclusion पे मैं सीधा जाता हूँ, क्योंकि जाहिर बात है this is one of the biggest algorithms in, uh, super unsupervised algorithm, और अनसुपरवाइज के अंदर खासतौर पे Dimensionality Reduction के अंदर आप अच्छे अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरीके से कौन सी चीज मैटर कर रही है। Uh, there is the reason that t-SNE has become so popular. कौन कौन सी रीजन है? It's incredibly flexible, आप अपनी मर्जी से इसे चला सकते हैं। परप्लेक्सिटी की वैल्यू, डाइवर्जेंस की वैल्यू, इटरेशन की वैल्यू, नंबर ऑफ सैंपल्स जो भी आपने रखने हैं उसकी value, and so on so forth, and can often find structure where other dimensionality reduction algorithms can not. इसकी मिसाल मैंने आपको दी ना अभी, अगर आप चेक करें तो अक्सर औकात दूसरे एल्गोरिथम काम नहीं करते, बट दिस वर्क्स। यहां पे दूसरे एल्गोरिथम इन चीजों को शायद ना देख पाते, but this will find out these things. क्यों? क्योंकि इसने सिमिलैरिटी इंडेक्स काउंट करना होता है, पीसीए वगैरह नहीं इस पे काम करेगा। Unfortunately that very flexibility makes it tricky to interpret, यानी कि इसके लिए आपको सारा नॉलेज होना जरूरी है कि क्यों ट्यून करना है, कहाँ तक लेके जाना है, कितने स्टेप्स होंगे, किस तरीके से इटरेशन होगी, फाइनल स्टेज हमारे एल्गोरिथम की क्या है, कहाँ पे इसको रोकना है, and now everything looks fine. जिसके अंदर साइज, शेप, क्लस्टर की टाइप, उसकी emergence, convergence, there are many methods, there are many other parameters. Out of sight from the user, The algorithm makes all sorts of adjustment that tidy up its visualization. Don't let the hidden magic scare you away from the whole technique though. ठीक है? The good news is that by studying how t-SNE behaves in simple cases, it's possible to develop an intuition for what's going on. I would say कि बड़े बड़े मेथड के अंदर ये यूज किया जा सकता है। अब वापस मैं जाता हूँ अपने नोट्स की तरफ और वहां पे आपको दिखाता हूँ। ये इसका लिंक मैंने आपको दे दिया है, अगर नहीं पता तो आप ये सिर्फ हेडिंग लिखें how to use t-SNE effectively और साथ में डिस्टिल लिख दें तो आपको ये पूरे का पूरा ब्लॉग जो है ये मिल जाएगा। एंड I would suggest कि इस ब्लॉग के अलावा मैंने अभी तक t-SNE पे इतनी अच्छी एक्सप्लेनेशन नहीं देखी विद दिस एनिमेशन। और यहाँ से एक आइडिया है, इंशाल्लाह फ्यूचर के अंदर कुछ ऐसा ही बनाना है Codanics के प्लेटफॉर्म पे कि लोग इंटरेक्टिवली वहां से रीड आउट कर सकें। मुझे नहीं पता कि ये पॉसिबल होगा कि नहीं क्योंकि मेरे पास टाइम की कमी है, but on the other side I am really impressed by this thing. Okay जी, ये तो होगी इसकी बातें। मैं यहाँ पे इसको स्टॉप करता हूँ स्क्रीन को फॉर अ मोमेंट और वापस लेके चलता हूँ आपको t-SNE की डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर। वहाँ पे जाके हम देखते हैं कि किस तरीके से ये काम करता है और विजुअलाइज हम कैसे करते हैं। फिर पीसीए और इसके अंदर मैं आपको फ़र्क बताऊंगा and then we will ask if we have any question. ठीक है जी, हमने बेसिकली साइकिट लर्न के ऊपर प्लॉटली को यूज करके ये काम करेंगे ताकि विजुअलाइजेशन अच्छे वाली हो। एंड uh, ये कोड आपको मैं भेज दूंगा, so you don't need to write down. But t-SNE को याद रखिए कि टी डिस्ट्रीब्यूटेड वैल्यूज की बेस पे होती है और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि why do we use t distribution in t-SNE। ठीक है, रीजन मैंने आपको बता दी, उसका मीन नीचे होता है, स्प्रेड बड़ा होता है, स्प्रेड उतना ही होता है नॉर्मल की तरह, मीन थोड़ा सा डाइवर्ज होता है नीचे और साइडों से उसकी टेल्स थोड़ी सी ऊंची होती हैं, which helps us to find more data in one cluster. ठीक है, ये मेन रीजन है इसकी। और ये क्वेश्चन आता है अक्सर औकात सुपरवाइज अनसुपरवाइज क्लस्टरिंग के अंदर जब आप t-SNE की बात करते हैं, और ये 2008 में आया है। तो एल्गोरिथम्स अगर आप में से कोई चाहे तो इसको कर सकता है, मैं असाइनमेंट नहीं दूंगा, कोई करनी तो है नहीं तुसी, तो मैं सिर्फ आपको एक बात बता देता हूँ कि जितने एल्गोरिथम मैंने आपको पढ़ाए हैं, अगर उनकी मौजद का नाम जिसने वो क्रिएट किया या इन्वेंट किया और किस सन में किया है, वो अगर आप लिख लें ना अपने पास तो आपको बड़ा फायदा होने वाला है। उसका एक टाइम मैप बना लें, टाइम मैप टाइम लाइन की तरह ही होता है वो, वो बना लें, ये आपको फायदा देगा। बाय the way, यहाँ पे प्लॉटली को इंपोर्ट किया और एक डेटा सेट हमने खुद से बना लिया। कौन सा डेटा सेट बनाया जनाब? हमने यहाँ पे क्लासिफिकेशन फंक्शन को यूज करके सिंथेटिक डेटा बनाया छह फीचर्स के साथ, रैंडम 1500 सैंपल के साथ एंड तीन क्लासेस। मैंने पहले बता दिया आपको हमारे पास तीन क्लासेस हैं, 1500 सैंपल और छह फीचर्स हैं। अब यहाँ पे हम ड्रॉ करेंगे एक थ्री डी स्कैटर प्लॉट और हमने क्या करना है, एक्स वाई एंड जी, ये तीन चीजें दे देनी है। ठीक है, हमारे पास कौन कौन सी चीजें हैं, एक्स वाई जी, वो क्या क्या है, नंबर ऑफ फीचर्स हैं, क्लस्टर नंबर ऑफ सैंपल्स और हमारे पास जो उनकी बेसिकली कलर है, जो क्लासेस हैं। यहाँ पे कुछ इस तरीके से ये प्लॉट बन रहा है सिंपली, ठीक है, ये स्कैटर प्लॉट बन गया, राइट, ऐसे ही है जी, ये वाला बन गया। अब देखते हैं कि किस तरीके से हमारे जो प्लॉट है वो मैटर करते हैं। देखें क्लस्टरिंग या अनसुपरवाइज लर्निंग का काम क्या है, मैं फिर से ये आपको बता रहा हूं ताकि आपको याद रहे। इसका काम ये है कि फॉर एग्जांपल ये जो मेरे पास कलर को मैंने वाई दिया है ना, मैं इसको अगर रिमूव कर दूं, इस चीज को कलर में लेके आना, इस चीज को क्लासिफाई करना into, let me see, into this, ये सारा काम है जितने भी हम अनसुपरवाइज्ड लर्निंग एल्गोरिथम कर रहे हैं, ठीक है। तो आपको ये किस तरीके से करना है, कौन कौन सी चीजें इन्वॉल्व हैं, वी विल सी दैट। अब एक और एग्जांपल यहाँ पे लेते हैं, सेम डेटा के ऊपर हम पीसीए लगाते हैं, ठीक है, और हम विजुअलाइज करते हैं पीसीए और t-SNE दोनों के साथ। पीसीए और t-SNE दोनों का फर्क देखने वाले हैं। तो पीसीए लगा के यहाँ पे ये है पीसीए की विजुअलाइजेशन, ठीक है। मैं यहाँ पे t-SNE लिख दिया, इसको मैं नीचे ले जाऊं ताकि कंफ्यूज ना हो, बल्कि इसको पीसीए कर देता हूँ। ये पीसीए की विजुअलाइजेशन है। पीसीए क्या कर रहा है, खुद से एक्स को लेके ना अपने पास उसको हमें क्लासेस के अंदर कन्वर्ट करके दे रहा है, लाइक दिस, ठीक है। ये पीसीए ने करके दिया है, first principal component and second principal component की बेस पे क्लासिफिकेशन बेसिकली करके दी। अगर इसी डेटा को हम t-SNE में प्लॉट करें, t-SNE के अंदर कैसे करेंगे, सिंपली मैनीफोल्ड से हमने t-SNE लगा निकाल लेना है, सिर्फ इतनी सी काम है, बाकी वही पीसीए वाला काम है सारा, वही वैसे ट्रांसफॉर्मेशन लगनी है, वैसे सारा कुछ होना है, एंड एट द एंड हमारे पास कुछ इस तरीके से विजुअलाइजेशन आ जाएगी। अब आप चेक करें कि यहाँ पे जो हमारे पास विजुअलाइजेशन है, अगर मैं ऊपर वाली भी निकालूं इसके साथ ही, दिस वन, आप चेक करें कि यहाँ पे हमारा जो ब्लू कलर है वो पिंच्ड है, रेड और येलो इस तरीके से आ रहे हैं। But when we see here, हमारे पास जो येलो वाले ब्लू के अंदर घुसे हुए थे ना, वो भी हमें नजर आ रहे हैं। Here it's hard to find all of them, सिर्फ एक इक्का दुक्का होंगे पीसीए के अंदर। सो इसका मतलब ये है कि t-SNE is working better than हमारा जो प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस है। एट द एंड हमें फर्स्ट t-SNE का और सेकंड t-SNE की डायमेंशंस मिलेंगी, ठीक है, और इसके थ्रू हम अंदाजा लगा सकते हैं कि कौन सी चीज कहाँ पे है। अब आप लोग ये भी सोच रहे होंगे कि किस तरीके से ये सारे के सारा डेटा जो है वो हमें क्लस्टर्स की फॉर्म में मिल जाता है, and how we can learn के Dimensionality Reduction कैसे करनी है t-SNE के थ्रू, राइट। यही है ना मेन एम हमारा। तो उससे पहले मैं आपको दो टर्म्स बता देता हूँ, फिर इसकी तरफ चलते हैं कि किस तरीके से हम Dimensionality Reduction करते हैं। ये एक ग्राफ है डाइवर्जेंस का एंड परप्लेक्सिटी वैल्यूज का, ठीक है।
अब आपने एक टर्म चेक करनी है नाउ कि डाइवर्जेंस क्या होती है, डाइवर्जेंस इन t-SNE और परप्लेक्सिटी वैल्यूज और डाइवर्जेंस का क्या रिलेशन है। इस डाइवर्जन, डाइवर्जेंस को हम केएल डाइवर्जेंस भी बोलते हैं, कुलबैक लाइबलर डाइवर्जेंस। मैं इसकी डेफिनेशन यहाँ पे लिख देता हूँ, दिस वन। अच्छा, कुलबैक लाइबलर या केएल डाइवर्जेंस क्या होती है इसके बारे में मैं आपको दो लाइनों में एक चीज बता देता हूँ कि जो मैंने आपको लोकल और ग्लोबल वेरिएशन का बताया था ना, within clusters and intra clusters की जिसकी हम बात कर रहे थे, ये एक ऐसा पॉइंट होता है जहां पे दोनों की डेटा स्ट्रक्चर मेंटेन होती है। फॉर एग्जांपल, अगर आप एक लो, लोअर डाइवर्जेंस के ऐसे पॉइंट पे पहुंचते हैं जहां पे सारे के सारी डायमेंशंस का डिस्टेंस जो है वो आप फाइंड आउट कर लेते हैं विद इन क्लस्टर्स, तो जो सेकंड प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन है यानी कि दूसरा क्लस्टर है उसका जो ओरिजिनल डिस्टेंस था वो भी आप अगर उस पॉइंट पे फाइंड आउट कर लेते हैं तो उस एक डाइवर्जेंट पॉइंट को हम बोलते हैं कि यहाँ पे दोनों की लोकल एंड ग्लोबल जो शेप है, स्ट्रक्चर है, वो मेंटेन है। इसकी मिसाल ऐसे ही है, अगर आप यहाँ पे देखें इसकी एग्जांपल को, सॉरी इसकी डेफिनेशन को, ये मेजर है how to how one probability distribution diverges from a second, कि एक से दूसरा किस तरीके से डाइवर्ज हो रहा है। अच्छा, बाय द वे डाइवर्ज किस का लफ्ज क्या है, मतलब इसकी उर्दू या आप अगर डिक्शनरी में चेक करें इसका मीनिंग क्या है डाइवर्ज होना। डाइवर्ज।
कन्वर्ज क्या होता है? ये दोनों लफ्जों का अगर मतलब आपको पता चल जाए ना तो आपको समझ आ जाएगी। डाइवर्ज होता है किसी चीज का ऐसे सेपरेट हो जाना, कन्वर्ज होता है वापस मिल जाना, ठीक है। अगर इन दोनों पॉइंट्स को आप समझें, आप अब KL divergence is a measure, एक ऐसी quantity is a measure of how one probability distribution diverges from a second one, ठीक है। अब प्रोबेबिलिटी क्या है, अगर इसकी सिंपल एग्जांपल के साथ मैं आपको बताऊं तो आप क्या चेक कर रहे हैं बेसिकली, आप फाइंड आउट करते हैं within a cluster similarity distance from one to another point, ठीक है। उस सिमिलैरिटी डिस्टेंस की प्रोबेबिलिटी की बेस पे आप कैलकुलेशन कर रहे होते हैं कि अब डिस्टेंस की प्रोबेबिलिटी की बेस पे ये किस क्लस्टर के साथ मैच कर रहा है, बेस्ड ऑन दोज डिस्टेंसेस आप प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करते हैं। और अगर आपको लोकल की प्रोबेबिलिटी मिल जाए तो आप जो फार अवे वाला है उसकी प्रोबेबिलिटी चेक करते हैं, यानी कि एक ऐसा पॉइंट जहां पे आप स्टेप्स रोक देते हैं, आगे फर्दर नहीं जाते, ऐसा पॉइंट जहां पे प्रोबेबिलिटी डाइवर्ज हो जाती है, प्रोबेबिलिटी रुक जाती है, to find out the local और द ग्लोबल डाइवर्ज, ग्लोबल हमारे पास जो इंडेक्स होता है सिमिलैरिटी का, उसको रोक के। So at that point we can say कि ये एक डाइवर्जेंस पॉइंट है जहां पे हमें रुक जाना चाहिए, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, अब, अब मैं आपको और बताता हूँ एक्सपेक्टेड प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन। अच्छा, in the context of t-SNE it is used as a cost function to measure the dissimilarity between the high dimensional distribution of a points, जो भी पॉइंट है, and the lower dimensional distribution. ये क्या करता है, डिसिमिलैरिटी फाइंड आउट करता है। एक पॉइंट पे आके जहां पे डिसिमिलैरिटी ज्यादा हो जाए हाई डायमेंशन और लो डायमेंशन की, उस बेस पे हम कह देते हैं कि यहाँ पे ये पॉइंट फिट है और इस डाइवर्जेंट पॉइंट के ऊपर हम अपनी परप्लेक्सिटी रोक देंगे, यानी कि क्लस्टर बनाने का अमल रोक देंगे, क्योंकि नाउ वी फाउंड कि यहाँ पे पॉइंट ठीक है। यही चीज है कि जब हमारे पास डाइवर्जेंट की वैल्यू जितनी लो हो उतना बेहतर होता है डाइवर्जेंस की, ठीक है। वरना एक पॉइंट ऐसा आता है कि आप बहुत दूर जाके डाइवर्ज करते हैं, ठीक है, तो तब क्या होगा, आपके पास वैल्यू तो उतनी ही रहेगी। फॉर एग्जांपल एक मैं मिसाल देता हूँ यहाँ पे और भी क्लियर करने के लिए, परप्लेक्सिटी की वैल्यू जितनी आप बढ़ाते जाएंगे ना, उतनी आपकी डाइवर्जेंस की वैल्यू लो होती जाएगी। The measure of dissimilarity between the clusters, छोटा और बड़ा, ये कॉस्ट फंक्शन होता है। अब ये कॉस्ट फंक्शन क्या है, इंशाल्लाह deep learning के अंदर आपको और भी समझ आ जाएगा, बट फॉर नाउ आपने परप्लेक्सिटी की वैल्यू कैसे फाइंड आउट करनी है, आप सिंपली डाइवर्जेंट और परप्लेक्सिटी की वैल्यूज को ड्रॉ करें, जहां पे ये डाइवर्जेंट की वैल्यू, डाइवर्जेंस की वैल्यू सॉरी, ये बिल्कुल ऐसे सीधी हो जाए, उस पॉइंट पे जहां से ये आगे बढ़ रही थी वो वाला आप पॉइंट ले लेंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर 900 आ रहा है तो this is our point to take in our analysis, ठीक है। यूजुअली ये क्या होता है, एक ऐसा पॉइंट भी आता है कि यहाँ से ये आगे कम हो ही नहीं रही और आपको लेकिन नजर नहीं आ रहा, तो उसकी रीजन क्या होती है, आपका प्लॉट बहुत ज्यादा जूम्ड इन होता है, ठीक है। तो जाहिर बात है छोटी चीजें भी आपको नजर नहीं आती, so you need to be careful about that as well. अक्सर औकात आपको ये चीजें भी तंग करती हैं। लेट मी सी, मैं आपको करके दिखाता हूँ। अगर मैं इसको जूम आउट करूँ, फॉर एग्जाम्पल इसको मैं इस तरीके से जूम इन करता हूँ, अभी भी मुझे लग रहा है कि ये बिल्कुल डाउन हो रही है, ठीक है। लेकिन अगर बहुत क्लोज करके देखूं तो यहाँ से अगर मैं देखूं तो एक्स 900 है हमारे पास और यहाँ पे 950 है। 50 इटरेशन के बाद हमारे पास वाई में जो फर्क आ रहा है वो पॉइंट जीरो समथिंग का है, ठीक है, पॉइंट वन पॉइंट जीरो समथिंग का। तो क्या ये हमारे लिए जरूरी है इतनी इटरेशन करना और या नहीं, you have to check that. But जारी बात है एक्यूरेसी जितनी आप लेंगे उस बेस पे आपको पता चल जाएगा। एट द एंड परप्लेक्सिटी जहां पे स्टॉप हो जाए। ओके, डाइवर्जेंस की आपको समझ आ गई होगी, अगर नहीं आई तो इसकी एक इक्वेशन है वो भी हम देखेंगे, but for now okay. Then हमारे पास परप्लेक्सिटी थी वो भी आपने देख ली, इटरेशन भी आपने देख ली है, and this is how you plot based on the cluster system. अब अगला question, how will we see कि कौन सा पैरामीटर हमारे पास इंपॉर्टेंट है और कौन सा नहीं बेस्ड ऑन द t-SNE। हाँ जी, यहाँ पे होगी हमारी डिस्कशन और उसके बाद इसका मैं जो भी हमारा रिजल्ट होगा उसको एक छोटी सी वीडियो में रिकॉर्ड करके लेक्चर में मैं डाल दूंगा। और क्योंकि यहाँ पे हमने थोड़ा सा काम करना है, अब मैं अपनी रिकॉर्डिंग रोकता हूँ।